घरीक दिसना आज हम योग के सिक्वेंस के बारे में जानेंगे कि अगर कोई सामानी व्यक्टी अपने जीवन में योग को सामिल करना चाहता है या करना है तो क्या उसको एक सिक्वेंस होना चाहिए यब हमें आसन कब हो करना चाहिए प्रड़ायाम कब करना चाहिए, सुशुम्बयायाम कब करना चाहिए और ध्यान कब करना चाहिए इनका एक सिक्वेंस में अगर आप करते हैं तो आपको निशित तोर पे बहुत ही अच्छा लाब मिलेगा और आप भटकेंगे नहीं, यानि कि अगर आप अपने जीवन में योगों सामिल करना चाहते हैं या फिर कर रखा है तो इसको आप लाइट टाइम बनाए रखेंगे सबसे पहले तो आप किसी मंत्र से शुरू करें यानि कि या तो आप गायतरी मंत्र से, ओम के उचरण से या फिर कोई भी प्राहतना अगर आपको करना अच्छा लगता है जिससे आप अपने आप एक उर्जा एक सकती मैसूस करते हैं तो आप सबसे पहले ओम प्राहतना करें प्राहतना करने के बाद आपका मन बिल्कूल कैंदिल हो जाएगा, उसके बाद आप ओम की चैंटिंग भी कर जाकते हैं या ओम का तीन बार आप उचारण करें, सही तरीके से उसका उचारण करेंगे, तो आप अपने सरीर में एक अलगी उर्जा का अभास करेंगे, आप चाह सूष बयाम करें, आप फूरीदे ही करें, लेकिन सूष बयाम जरूर करें, आप पास मिनट करें, साथ मिनट करें, लेकिन सूष बयाम जब करते हैं, तो आपके सरीर में एक ब्लट सर्कूरेशन अच्छा से होने लगता है, और उसके साथ आप कोई भी आसन करते हैं, तो आ मैंने अपनी चैनल पर एपलोड कर रखा 3 करना है उसकी बारे मैंने बहुती जर्चा किया है आप चाहे तो आप सुष व्याया देख सकते हैं और चाहे तो साथ कर सकते हैं मैंने तो पूरा 35 मिनिट के डाला है लेकिन आप अपनी छंता की अनुसरकृ उसे आप पाच मिनिट में दीरे दीरे कर सकते हैं कि वाद आपको आशन करना है आशन भी आपको सारे आसनों को एक साथ नई सामेल करना है कोश आसनों को सामिल करना है और आसन जब आप करेंगे तो आपको एक स्थेर रहना है यानि कि जब आप आसन करें तो वो सुख पुर्वक करें कोई भी आसन, कोई भी प्रड़या हमारे सरीर में बेचैनी हलचल पैदा करने के लिए नहीं होता है हमारे सरीर को वो सुख प्रड़ान करता है आनंद प्रड़ान करता है और बिल्कुल रिलाक्स फील कराता है यह आपको करते समय भी और करने के बाद तो इसके लाव आपको खुद बता चलेंगे उसके लिए मुझे एक्स्प्लेंट करने की जरूरत नहीं है तो उसके बाद जब आप आसनों को करें और आसनों को चुल लेजिए चाहे आप सुर्य नमस्कार, पदमाशन, प्रग्या योग आपको भी आसन को चुल सकते हैं आप कुछ दो खड़ेओं के आसन कर लीजिए दो पैट के आसन कर लीजिए दू पीट के बल कर ली आशन और दो पेट के बल कर ल Ringsijo और जो भी आसन करें उसमें थोड़ी देर बने रहें इसके बाद अपनी छमता के नुशार आसन करें और उसके साथ आप प्रड़ायाम करें जब भी आप आसन करें तो उसके बाद प्रड़ायाम मिश्चित तोर पे करें आप्रडःयम नहीं करते हैं तो आपका मन्हिंस्तिर रहते वारा है आपका सरीर में वह उर्जाक शिड प्रड़ायाम को कैसे करना है इसका मैंने प्रॉपर वीडियो अपने चैनल पर अप्लोड कर रखा है आप जरूर देखें और प्रड़ायाम को करने के बाद आप ध्यान की बाद आप सवार्षन में जाए दो मिनाट से लेकर पांच मिनाट आप रिलाक्स कर सकते हैं ध्यान भी कई तरीके से होता है जैसे कि योग निद्रा भी एक तरीकी का ध्यान है और भी ध्यान की बहुत सारी प्रेकार होते हैं और जब आप सवासन कर लेते हैं दो से घाई मिनट उसके बाद आप इनको रलाक्स फिल करते फिर आप अपने शामाने गज़िदी को करने जा सकते हैं लेकिन आप अगर इस सिक्वेंस में नहीं करते हैं तो आप इस तौर में कुछ टाइम को करके छोड़ देंगे या आप के लिए ये वीडियो कितना हैल्प कर दो करते हैं झाली कितना है